नमस्कार साथियों, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आर्टिकल के Part-2 के बारे में। पार्ट 1 में हमने आर्टिकल ए और एन के बारे में डिस्कशन किया था, तो आप पूरा वीडियो कंप्लीटली ध्यान से देखिए जिससे कि आपको सभी रूल समझ में आए और सभी रूल को सीखिए, समझिए और ध्यान से देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर आर्टिकल the. तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट रूल दिया गया है, पर्वत श्रृंखलाओं के नाम के आगे हम आर्टिकल the का प्रयोग करते हैं। तो अब सबसे पहले आपको ये समझना होगा पर्वत और पर्वत श्रृंखला में क्या डिफरेंस होता है। देखिए सपोज that ये एक पर्वत श्रृंखला है जिसमें कई चोटियों का एक ग्रुप है, ठीक है। तो ये पूरी एक पर्वत श्रृंखला हो जाएगी। पर्वत श्रृंखला जैसे कि पूरी एक हिमालय पर्वतमाला, तो ये पूरी पर्वत श्रृंखला होगी। लेकिन इसी में कोई एक चोटी का जिक्र होगा, कोई एक सिंगुलर चोटी, यानी जो कि केवल एक ही चोटी है। जैसे कि इन सभी में सबसे ऊंची चोटी ये है जो कि ये माउंट एवरेस्ट, तो ये एक वचन पर्वत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें केवल एक ही चोटी है। तो पर्वतमाला यानी पर्वत श्रृंखला और केवल सिंगुलर पर्वत में आप डिफरेंस समझ के रखिएगा, क्योंकि जो भी पर्वत श्रृंखला होगी उसमें हम आर्टिकल the का प्रयोग करेंगे, और जो एक वचन पर्वत होगा जैसे कि माउंट एवरेस्ट जो कि एक ही शिखर है, तो उसमें हम आर्टिकल the का प्रयोग नहीं करेंगे। तो देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है, जैसे कि the Alps, ये आल्पस क्या है, पर्वतमाला है जो कि यूरोप महाद्वीप में है। दूसरा है the Andes, Andes भी पर्वतमाला है जो कि दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में है। तो ये पर्वत श्रृंखलाएं हैं, तो इनके पहले हम आर्टिकल the का प्रयोग करेंगे। देखिए यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया गया है, the Everest is the highest peak of Himalaya. ये एक सेंटेंस दिया गया है, ये फॉल्स है, एफ बना है यानी ये फॉल्स है। क्यों फॉल्स है? क्योंकि ये जो एवरेस्ट लिखा है जो कि एक सिंगुलर पर्वत है, उसके पहले द का प्रयोग नहीं होना चाहिए। जबकि जो हिमालय दिया गया है, ये देखिए यहाँ पे हिमालय दिया गया है जो कि एक पर्वत श्रृंखला है, तो इसके पहले हम आर्टिकल the का प्रयोग करेंगे तभी सही हो पाएगा। तो देखिए दूसरी लाइन में ये सही करके लिखा भी गया है, एवरेस्ट के पहले द नहीं लगाया गया है, Everest is the highest peak of the Himalaya, यहाँ पे द का प्रयोग किया गया है, राइट। और नोट करके यहाँ पे लिखा भी गया है, यदि किसी एकवचन पर्वत का बोध होता है तो हम उसके आगे आर्टिकल the का प्रयोग नहीं करते हैं। Example Mount Abu, Mount Abu भी एक वचन पर्वत है, यानी कि केवल एक चोटी है, या फिर माउंट एवरेस्ट, ठीक है। तो ये रूल आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि पर्वत श्रृंखला और केवल एक पर्वत चोटी, इन दोनों में डिफरेंस होने पर अलग-अलग तरीके से आर्टिकल the का प्रयोग किया भी जाता है और नहीं भी किया जाता है, राइट। तो चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट रूल के बारे में। दूसरा देखिए रूल दिया गया है आइलैंड, यानी कि द्वीप समूहों के नाम के आगे आर्टिकल the का प्रयोग करते हैं। अब द्वीप समूह क्या हो सकते हैं, जैसे समुद्र में अगर कुछ द्वीप मिलाकर एक ग्रुप बनाते हैं तो आपका पूरा द्वीप समूह हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर समुद्र में केवल एक ही द्वीप है तो वो एक सिंगुलर द्वीप होगा या फिर एक वचन, यानी कि वो एक ही द्वीप होगा। तो इसी तरह से जिस तरह से पर्वतों में हमने डिफरेंस किया था, उसी तरह से द्वीपों में भी हम डिफरेंस करके चीज़ों को समझेंगे। अगर द्वीप समूह होगा तो हम Article the का प्रयोग करेंगे, और अगर कोई एक ही द्वीप होगा तो हम Article the का प्रयोग नहीं करेंगे। तो देखिए यहाँ पर दिया गया है जैसे कि The Andamans, आपको पता होगा कि भारत के दक्षिण में यहाँ पे अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, जो कि बहुत सारे द्वीपों को मिलाकर एक समूह बना गया है, तो उसके पहले हमने द का प्रयोग किया है, द अंडमान। उसी तरह से इस साइड में लक्षद्वीप समूह है, तो लक्षद्वीप में भी कई द्वीपों को मिलाकर लक्षद्वीप समूह बोला जाता है, तो उसमें भी Article the का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो क्योंकि ये द्वीपों का समूह है इसलिए यहाँ पे Article the का प्रयोग किया गया है। लेकिन मैंने आपको अभी बताया था कि अगर कोई एक वचन द्वीप होगा तो हम द का प्रयोग नहीं करेंगे। तो वही देखिए यहाँ पर नोट में लिखा हुआ है, कुछ आइलैंड यानी कि कुछ ऐसे द्वीप जैसे कि जावा या फिर सुमात्रा आदि एक वचन होते हैं, अतः इनके हम Article the का प्रयोग नहीं करते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में हम Article the का प्रयोग नहीं करेंगे, ठीक है। देखिए जावा और सुमात्रा जो द्वीप हैं वो इंडोनेशिया देश के द्वीप हैं, लेकिन वो केवल एक एक भूखंड में ही समुद्र में द्वीप बने हुए हैं, इसलिए वो सिंगुलर माने जाते हैं। इसी तरह के कुछ और द्वीप हैं जो कि एक वचन है, यानी कि वो द्वीपों का समूह नहीं है, जैसे कि सिसिली द्वीप, बरमुडा द्वीप, श्रीलंका एक देश है लेकिन वो भी एक ही भूमि के अंतर्गत द्वीप के रूप में समुद्र में है, आइसलैंड या फिर आयरलैंड। तो I hope आपको द्वीपों वाला भी ये रूल अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। खाड़ी, सागर, महासागरों के नाम के आगे Article the का प्रयोग किया जाता है। ये देखिए एक ऐसा रूल है, बस आपको याद करना है और उसको अप्लाई करना है। देखिए खाड़ी जो भी होगी समुद्र की, समुद्र में खाड़ी पाई जाती है, जैसे बंगाल की खाड़ी या फिर मैक्सिको की खाड़ी, या जितने भी सागर होंगे या फिर जितने भी महासागर होंगे, यानी कि वाटर बॉडीज जितनी भी हैं उनमें हम Article the का प्रयोग करेंगे। जैसे the bay of Bengal यानी बंगाल की खाड़ी, the gulf of Mexico यानी कि मैक्सिको की खाड़ी, the red सी यानी लाल सागर, the Pacific ocean यानी कि प्रशांत महासागर, the Indian ocean. तो ये सभी वाटर बॉडीज होंगी, उनके पहले Article the का प्रयोग किया जाता है। तो इसमें कुछ ज़्यादा आपको आ, समझने की ज़रूरत नहीं है। ऊपर वाले जो दो रूल थे वो ज़्यादा आपको समझने में ज़रूरी थे, इसलिए यहाँ पर उन पर मैंने ज़्यादा समय व्यतीत किया था। चलिए आगे देखते हैं। ऐतिहासिक पुस्तकों के नाम के आगे Article the का प्रयोग किया जाता है। अब जितनी भी हिस्टोरिकल बुक्स हैं या महान किताबें हम जिनको कह सकते हैं, जैसे कि गीता या बाइबल जो कि ईसाइयों की किताब है, कुरान मुस्लिमों की किताब है, रामायणा हिंदुओं की किताब है। तो इन सभी महत्वपूर्ण ऐतिहासिक पुस्तकों के नाम के आगे हम Article The का प्रयोग करते हैं। ये भी एक बेसिक सा रूल है, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट रूल देखिए, ऑर्डिनल नंबर्स के आगे हम Article The का प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब ये ऑर्डिनल नंबर्स क्या होते हैं, देखिए जब हम गिनती गिनते हैं एक दो तीन चार, यानी वन टू थ्री फोर, इस तरह से वन टू थ्री, ठीक है, तो ये आपका ऑर्डिनल नंबर नहीं होता है, ये कार्डिनल नंबर होता है। क्या होता है? कार्डिनल नंबर, ठीक है। लेकिन हम इसी वन को हम फर्स्ट कहें, ठीक है, फर्स्ट की तरह, या टू को हम सेकंड बोलें और थ्री को थर्ड बोलते हैं, तो ये आपका ऑर्डिनल नंबर होता है, ठीक है, ऑर्डिनल नंबर हो जाता है। तो जब भी फर्स्ट सेकंड थर्ड की तरह हम इंग्लिश में कुछ चीज़ों को लिखेंगे तो ऐसी कंडीशन में हम ऑर्डिनल नंबर के आगे Article The का प्रयोग करेंगे, जैसे the first, the second, the third. लेकिन यहाँ पे नोट करके आपको बताया गया है कि यदि ऑर्डिनल नंबर रोमन अंकों में लिखा हो तो हम ऑर्डिनल नंबर के आगे Article The का प्रयोग नहीं करेंगे। यानी कि इनको हम इस तरह से अगर लिखेंगे फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, तो जितने भी ऑर्डिनल नंबर ये भी हैं लेकिन ये रोमन अंकों में लिखे हैं, तो ऐसी कंडीशन में हम Article The का प्रयोग नहीं करेंगे। तो ये रूल आपको अच्छी तरह से I hope समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट रूल देखते हैं। महीनों की तारीख के आगे भी हम आर्टिकल का प्रयोग करते हैं। जैसे जिस महीने में जो भी तारीख होगी उसको जब मेंशन किया जाता, जाता है तो हम Article The का प्रयोग करते हैं। जैसे दो जनवरी का अगर हमें डेट मेंशन करना है तो हम क्या कहेंगे, the second of January या the third of March, जो भी होगा, ठीक है, तो उनको आप अप्लाई करेंगे। नेक्स्ट रूल देखिए, समाचार पत्रों के नाम के आगे हम Article The का प्रयोग करते हैं, राइट। तो जितने भी, अ, न्यूज़पेपर्स हैं इंडिया में या फिर फॉरेन में, जो भी न्यूज़पेपर होंगे उनके आगे हम Article The का प्रयोग करते हैं। जैसे द हिंदू, हिंदू एक इंग्लिश का न्यूज़पेपर है, the times of India ये भी न्यूज़पेपर है, द हिंदुस्तान ये भी न्यूज़पेपर है, द अमर उजाला ये हिंदी का न्यूज़पेपर है। तो हिंदी का हो या इंग्लिश का हो, न्यूज़पेपर के पहले हम Article The का प्रयोग करते हैं। तो बेसिक सा रूल है, आपको बस याद रखना है। जिस रूल में कुछ एक्सप्लेन करने की जरूरत होगी तो मैं आपको जरूर एक्सप्लेन करके बताऊंगा। बाकी आप चीज़ों को अच्छी तरह से समझते जाइए। कोई भी एग्जाम हो आपको अच्छी तरह से रूल्स को समझना है, इसके बाद ही आप कोई भी एग्जाम में जो भी क्वेश्चन होगा उसको आप आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। और यहाँ पर मैंने आपको, अ, प्रॉमिस किया है कि जितने भी टॉपिक्स हैं, जितने भी ग्रामर में टॉपिक्स हैं, उनको डिटेल में आपके सामने यहाँ पे डिस्कशन किया जा रहा है, राइट।
चलिए यहाँ पर नेक्स्ट रूल देखते हैं, एरोप्लेन, शिप, ट्रेन, ठीक है, यातायात के जो साधन है एरोप्लेन, शिप, ट्रेन, इनके नाम के आगे Article the का प्रयोग करते हैं। जैसे द राजधानी, तो राजधानी एक्सप्रेस क्या है, ट्रेन का नाम है। The Prayagraj express train का नाम है। द विक्रांत जहाज का नाम है। द विक्टोरिया, ये भी जहाज का नाम है, ठीक है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, फिजिकल पोजीशन, शारीरिक अवस्थाओं, या फिर इनको हम इंग्लिश में ये भी कह सकते हैं फिजिकल पोजीशन का मतलब भौतिक अवस्थाएँ, उनके नाम के आगे भी हम द का प्रयोग करते हैं। जैसे कि the back, भौतिक अवस्था है ये, पीछे, आउटसाइड बाहर, बॉटम यानी कि, अ, बिल्कुल गहराई में, the top ऊंचाई पर, फ्रंट सामने, इनसाइड अंदर। तो ये क्या है, ये सिचुएशन है, ये फिजिकल, अ, कंडीशंस हैं, तो इनके पहले भी हम Article the का प्रयोग करते हैं। अब देखिए जो रूल आ रहा है वो काफ़ी समझने वाला है, इसमें आपको अच्छी तरह से ध्यान देना होगा। तो देखिए यहाँ पे दिया गया है, जब हमें एडजेक्टिव के माध्यम से उस पूरे वर्ग या समुदाय का बोध कराना होता है तो उस एडजेक्टिव के आगे Article the का प्रयोग करते हैं। देखिए जनरली क्या होता है कि जो एडजेक्टिव होते हैं उनके पहले हम आर्टिकल का प्रयोग नहीं करते हैं, ठीक है। जैसे हम कहें कि he is a tall boy, ठीक है, टाल बॉय, तो यहाँ पे ए का प्रयोग हम कर सकते हैं, लेकिन जो Article the है ये यूज नहीं करेंगे हम। आर्टिकल ए का प्रयोग तो कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे किसकी बात की जा रही है, Article the की, तो हम ये नहीं लिख सकते हैं he is the tall boy, ठीक है, ये नहीं बोल सकते हैं। He is a tall, tall boy तो होगा, ये तो सही होगा, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा, इसको हम सही कह सकते हैं। लेकिन यहाँ कंडीशन क्या है, एडजेक्टिव के माध्यम से पूरे वर्ग या समुदाय का बोध कराएँगे। जैसे यहाँ पे दिया गया है the rich, rich एक एडजेक्टिव है, तो इसके माध्यम से हम पूरे अमीर समुदाय का बोध कराना चाहते हैं, इसलिए यहाँ पे द लगा है। The rich exploit the poor for their profit, यानी कि अपने लाभ के लिए जो अमीर लोग हैं वो गरीबों का शोषण करते हैं। तो यहाँ पे रिच का मतलब धनी नहीं, धनी वर्ग, पुअर का मतलब गरीब नहीं, पूरा गरीब समुदाय, तो उसके पहले हम Article the का प्रयोग कर रहे हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, most, all, many, a half, one, a large number, the majority, each, either, ये अगर फ्रेज आते हैं या ग्रुप ऑफ वर्ड्स ये सब अगर आते हैं तो इनके बाद ऑफ आएगा, और ऑफ आने के बाद जो भी काउंटेबल नाउन होगा उसके पहले Article the का प्रयोग किया जाएगा। जैसे मोस्ट ऑफ या वन ऑफ, तो इसके बाद द लगाया गया है, most of the students have come, या one of the students have been awarded, यानी कि बहुत सारे स्टूडेंट में से एक स्टूडेंट को अवार्ड किया जा रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट रूल देखते हैं, एडजेक्टिव की सुपरलेटिव डिग्री के आगे Article the का प्रयोग करते हैं। ये बेसिक सा रूल है, आपको पता होगा, जो डिग्रीज होती हैं जिनमें कि positive degree, comparative degree, superlative degree, इनमें सुपरलेटिव डिग्रीज होती है, उनके पहले हम Article the का प्रयोग करते हैं। जैसे Ashoka was the greatest king of India, तो हमने यहाँ पे द का प्रयोग किया है। लेकिन यहाँ पे ध्यान रखें कि जो एडवर्ब की अगर सुपरलेटिव डिग्री होगी तो ऐसी कंडीशन में द का प्रयोग नहीं करेंगे, ये एडजेक्टिव की सुपरलेटिव डिग्री में ही लागू होगा। नेक्स्ट रूल देखिए, बेसिक सा रूल है, ऐतिहासिक इमारतों के नाम के आगे हम Article the का प्रयोग करते हैं। तो जितने भी हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट हैं उनके पहले हम द का प्रयोग करेंगे, जैसे the Taj Mahal, the Anand Bhavan, the Lal Qila, the Qutub Minar, the Char Minar, या जो भी ऐतिहासिक इमारतें हैं उनके पहले हम द का प्रयोग करेंगे। बेसिक सा रूल है, आप याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, यदि किसी प्रॉपर नाउन, कौन सा नाउन, प्रॉपर नाउन के आगे एडजेक्टिव लगाकर उसे हम विशेष बना देते हैं तो हम प्रॉपर नाउन के आगे भी Article the का प्रयोग करते हैं। देखिए जनरली प्रॉपर नाउन के आगे द का प्रयोग नहीं किया जाता है, लेकिन अगर उसके पहले एडजेक्टिव लगाकर उसे विशेष बनाते हैं तो हम Article the का प्रयोग करते हैं। ठीक है, जैसे हम ऐसे नहीं लिख सकते हैं the Gandhi, the Gandhi was a great leader, ठीक है, ग्रेट लीडर ये नहीं लिखेंगे, ठीक है। लेकिन गांधी के पहले अगर हम यहाँ पे कोई एडजेक्टिव लगाते हैं तो हम Article the का प्रयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर यही किया गया है, जैसे the immoral Chandrashekhar Azad, तो चंद्रशेखर आजाद के पहले ये एक एडजेक्टिव लगा है तो हमने द लगा दिया है। या the great Shivaji, Shivaji एक प्रॉपर नाउन है तो उनके पहले ग्रेट क्या लगाया गया है, ये एक एडजेक्टिव लगाया गया है तो उसके पहले हमने द का प्रयोग किया है। तो किसी के नाम के पहले अगर कोई एडजेक्टिव लगा है तो हम द का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जब हमें किसी वस्तु के मापक का बोध कराना हो तो ऐसी स्थिति में हम मापक के आगे Article the का प्रयोग करते हैं। यानी कि कोई चीज़ किस मापक के द्वारा मापी जा रही है, लीटर के द्वारा, मीटर के द्वारा, किलोमीटर के द्वारा, किलो के द्वारा, तो उसमें हम द का प्रयोग करते हैं। हालाँकि हम कीमत नहीं बता रहे हैं, हम केवल मापक बता रहे हैं। जैसे देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है, milk is sold by the litre. Milk किसमें बेचा जाता है, लीटर में, तो हमने द का प्रयोग किया है। लेकिन आर्टिकल ए एन के यूज में हमने आपको बताया था कि अगर मिल्क का प्राइस बताया जा रहा हो कि milk is sold by twenty rupees a litre, तो वहाँ पे ए एन का प्रयोग करेंगे क्योंकि वहाँ पे कीमत बता रहे हैं। लेकिन यहाँ पे हम क्या बता रहे हैं, हम यहाँ पे जो जिस यूनिट से मापते हैं, जो, जो मापक है उससे बताने के लिए यहाँ पे हमने द का प्रयोग किया है, लीटर से मापते हैं। या wheat is sold by the kilo, kilo या क्विंटल जो भी होगा, तो मापक बताने के लिए द का प्रयोग किया जाएगा। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट रूल देखते हैं। जब हमें किसी कॉमन नाउन के माध्यम से किसी एब्स्ट्रैक्ट नाउन का बोध कराना होता है तो ऐसी स्थिति में कॉमन नाउन के आगे Article the का प्रयोग करते हैं। इसका मतलब क्या है, देखिए जितने भी कॉमन नाउन है, ठीक है, कॉमन नाउन के माध्यम से भाववाचक संज्ञा का बोध कराना है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो ऐसी स्थिति में कॉमन नाउन के आगे Article the का प्रयोग करेंगे। जनरली कॉमन नाउन के आगे Article the का प्रयोग नहीं होता है। अब देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है, the father in him woke up. तो फादर एक कॉमन नाउन है, उसके पहले हमने द का प्रयोग क्यों किया है, क्योंकि यहाँ पे फादर का यूज एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन के रूप में किया गया, भाववाचक संज्ञा के रूप में किया गया। कैसे, सपोज that, अ, इस, इसका, इस सेंटेंस का हिंदी में अर्थ यह है कि उसके अंदर का पिता जाग गया। तो कैसे, मतलब पिता जाग गया मतलब अंदर का पिता क्या होता है? देखिए अंदर का पिता का कोई मतलब नहीं होता है, अंदर का पिता का मतलब होता है कि अंदर के पिता की जो भावना है वो जागृत हो चुकी है, ठीक है। जैसे कि सपोज that अगर हम बात करें, किसी बच्चे ने पिता से कुछ चीज़ मांगी कि पिताजी मुझे ये चीज़ लाकर दे दीजिए, अगर पिताजी के पास पैसे नहीं हैं, ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में पिता किसी भी तरह से अरेंज करके वो चीज़ बेटे को दिलाने की कोशिश करेगा, क्योंकि उसके अंदर एक पिता की भावना है कि बच्चे की इच्छा को पूर्ति, अ, पूरा किया जाए। तो उसके, अ, अंदर की जो पिता की भावना है वो जाग उठी। तो वो भावना क्या है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, इसलिए यहाँ पे हमने दा का प्रयोग किया है। नेक्स्ट देखिए, the warrior in him revolted, इसका अर्थ क्या है कि उसके अंदर का जो योद्धा है उसने विद्रोह कर दिया। अब कोई व्यक्ति है, सपोज that history में मंगल पांडे थे, तो वो एक सैनिक थे, योद्धा थे, लेकिन कई साल बाद उनके अंदर का एक ऐसा योद्धा जागा, यानी योद्धा की भावना जागी और उन्होंने स्वतंत्रता संग्राम का जो विद्रोह था अठारह सौ सत्तावन का, वो उसकी शुरुआत कर दी, राइट। तो ये आप ध्यान रखेंगे कि उसके अंदर की, उनके अंदर की जो भावना थी, वीरता की जो भावना थी, योद्धा की जो भावना थी, वो जाग, जाग उठी और उसने विद्रोह कर दिया। तो इस, इसकी वजह से इस वॉरियर वर्ड के पहले भी द लगाया गया है। अगला एग्जाम्पल देखिए, the mother in her dead now, इसका अर्थ क्या है हिंदी में? इसका हिंदी में अर्थ है उसके अंदर की माँ मर गई है। जैसे किसी अगर लेडीज से कहा गया, कहा जाए कि उसके अंदर की माँ मर गई है, इसका क्या अर्थ है? उसके अंदर की माँ नहीं मर गई, उसके अंदर की जो माँ की भावना है, मातृत्व की जो भावना है, वो मर सकती है। तो वो कैसे हो सकता है? सपोज that कोई मदर अपने एक साल के बच्चे को छोड़कर कहीं चली जाए और कभी वापस ना आए, किसी और जगह चली जाए, किसी और जगह सेटल हो जाए और वो बच्चा एक दूसरी जगह पड़ा रहे, तो वहाँ पे रहने वाले लोग क्या कहेंगे कि वो जो लेडीज़ थी उसके अंदर की माँ मर गई, उसके अंदर की जो मातृत्व की भावना है वो ख़त्म हो गई, क्योंकि वो एक साल के बच्चे को छोड़कर चली गई। तो वो जो भावना है वो मर गई है, वो लेडीज़ नहीं मरी है, उसके अंदर की जो मातृत्व की भावना है वो मर गई। तो भावना क्या है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, इसलिए हमने यहाँ पे कॉमन नाउन मदर के पहले द का प्रयोग किया है। I hope आपको ये रूल समझ में आ गया होगा कि मैंने आपको क्या बताने की कोशिश की है। चलिए नेक्स्ट रूल देखते हैं। यहाँ पर सामान्यतः हम एडजेक्टिव की कंपैरेटिव डिग्री के पहले आर्टिकल the का प्रयोग नहीं करते हैं, क्योंकि सुपरलेटिव के पहले किया जाता है, कंपैरेटिव के पहले नहीं किया जाता है। लेकिन जब हमें दो व्यक्तियों के बीच की तुलना करनी होती है परंतु वे दोनों व्यक्ति नहीं दिए होते हैं तथा वाक्य में ऑफ the two phrase का प्रयोग करके तुलना का भाव व्यक्त किया जाता है, तो हम एडजेक्टिव की कंपैरेटिव डिग्री के आगे भी द का प्रयोग करते हैं। इसका मतलब क्या हुआ? देखिए इसका बेसिक सा मतलब ये है कि जब दो व्यक्तियों, सपोज that ए और बी, इनके बीच तुलना की जाए, ठीक है, Ramu is wiser of the two students, यानी कि रामू नाम का जो लड़का है वो दो लड़कों से बेहतर है, वाइजर है। तो दो लड़कों के बीच जब तुलना की जाएगी और उस समय तुलना करते वक्त ये दोनों व्यक्ति वहाँ पे नहीं होंगे, तो ऐसी कंडीशन में जब तुलना की जाएगी तो हम कंपैरेटिव डिग्री के पहले भी दा लगाएंगे। तो यहाँ पे वाइजर वर्ड दिया गया है, उसके पहले दा नहीं लगाए तो दूसरे सेंटेंस में ये लगाया गया है, तो ये आपका सही वाक्य होगा, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। या she is the more beautiful of the two girls, यानी एक लड़की है उसकी दो लड़कियों से तुलना हो रही है, तो ऐसी कंडीशन में हमने कंपैरेटिव डिग्री के पहले द लगाया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट रूल देखते हैं। यदि वाक्य में नाउन तथा प्रोनाउन के लिए केस इन एपोजिशन पद का प्रयोग किया जाए तो हम दा का प्रयोग करते हैं। केस इन एपोजिशन क्या होता है? किसी वर्ड को जब हम एक्सप्रेस करते हैं और एलेबोरेट करते हैं, व्याख्या करते हैं, तो केस इन एपोजिशन का प्रयोग किया जाता है। जैसे यहाँ पे लिखा है दिल्ली, अब दिल्ली को थोड़ा मतलब एक्सप्लेन किया जा रहा है। दिल्ली क्या है? The capital of India. तो जो capital of India word, uh, phrase है, ग्रुप ऑफ वर्ड है, उसके पहले हमने दा का प्रयोग क्यों किया है? क्योंकि दिल्ली के बारे में डिस्क्राइब कर रहा है। तो the Delhi the capital of India is a big city. Delhi जो कि भारत की राजधानी है वो बड़ी, अ, बड़ा शहर है। तो यहाँ पे दिल्ली के बारे में कैपिटल ऑफ इंडिया क्या है? केस इन एपोजिशन है, ठीक है। इसी प्रकार से बोस यानी कि सुभाष चंद्र बोस, तो उनके बारे में केस इन ऑपोजिशन क्या है? सुभाष चंद्र बोस को अगर हम डिस्क्राइब करेंगे तो वो कौन थे? Founder of Azad Hind Fauj. तो फाउंडर ऑफ आजाद हिंद फौज क्या है? केस इन अपोजिशन, यानी कि बोस के बारे में डिस्क्राइब कर रहा है ये पूरा ग्रुप ऑफ वर्ड। तो ऐसी कंडीशन में इसके पहले हमने दा का देखिए ये प्रयोग किया है, Bose the founder of Azad Hind Fauj was a great personality. तो ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। कुछ शब्दों जैसे कि office, cinema, picture, movie, theatre, bus station, station, इनके पहले हम Article The का प्रयोग हमेशा करते हैं। तो इसमें बस याद करने वाली चीज़ है, कुछ ज़्यादा समझना नहीं है। ए वर्ड आएंगे तो हम Article The का प्रयोग करेंगे, जैसे कि the boy went to the station या the theatre, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। कानून अथवा नियमों को लागू करने वाली संस्थाओं या सशस्त्र सेनाओं के नाम के आगे Article The का प्रयोग करते हैं। तो जैसे कि पुलिस कानून, अ, लागू करने वाली संस्था है, सीबीआई है, कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, आर्मी सशस्त्र सेना है या नेवी या एयरफोर्स, इन सब के पहले हमने Article The का प्रयोग किया गया है क्योंकि ये रूल में बताया गया है, राइट। तो बेसिक सा रूल है, आपको बस ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। व्यवसाय तथा पद के नाम के आगे भी हम Article The का प्रयोग करते हैं। अगर आपका कोई प्रोफेशन है या कोई पद है उसके पहले द का प्रयोग करेंगे। जैसे चेयरमैन एक पद का नाम है, प्रिंसिपल पद का नाम है, कमेटी एक क्या है, एक ग्रुप ऑफ, अ, पद है, यानी पदों का एक समूह है, the jury, तो इनके पहले हमने सभी के द का प्रयोग किया है। नेक्स्ट रूल देखिए, ऐतिहासिक घटनाओं के नाम के आगे, धार्मिक समुदायों के नाम के आगे, राजनीतिक पार्टियों के नाम के आगे भी Article the का प्रयोग करते हैं। जैसे सेकेंड वर्ल्ड वॉर, इसके पहले द लगा है, ये क्या है, ऐतिहासिक घटना है। बैटल ऑफ पानीपत, पानीपत का युद्ध, ये क्या है, घटना है, द का प्रयोग किया गया है। हिंदू, ये क्या है, धार्मिक समुदाय, द का प्रयोग किया गया है। मुस्लिम धार्मिक समुदाय, द का प्रयोग किया गया है। बीजेपी यानी कि पार्टी है, द का प्रयोग किया गया है। कांग्रेस पार्टी है, द का प्रयोग किया गया है। यानी कि अगर धार्मिक समुदाय आते हैं, घटनाएँ आती हैं, पार्टियाँ आती हैं, उनके पहले द का प्रयोग करेंगे। बेसिक सा रूल है, याद रखेंगे। नेक्स्ट रूल देखते हैं, हेवनली बॉडीज के नाम के आगे Article the का प्रयोग किया जाता है, यानी कि जो भी खगोलीय पिंड हैं उनके पहले द का प्रयोग करेंगे, जैसे the moon, the earth, the star, the sky. तो सूर्य, चंद्रमा, तारे, ये सब क्या हैं, खगोलीय पिंड हैं, उनके पहले द का प्रयोग किया जाएगा, राइट। एक देखिए कंडीशन बनती है नाउन, इसके बाद प्रपोजिशन और इसके बाद फिर से नाउन। अगर ऐसी संरचना बनती है किसी वाक्य में तो हम उसके पहले द का प्रयोग करेंगे। जैसे सेंटर ऑफ अट्रैक्शन, यानी अट्रैक्शन का केंद्र, तो सेंटर भी आपका नाउन है, ऑफ प्रपोजिशन हो गया, अट्रैक्शन नाउन है, तो ये देखिए noun plus preposition plus noun की संरचना बन रही है, तो उसके पहले द का प्रयोग करेंगे। ये कभी-कभी संरचना बन जाती है वाक्य में, तो उसके पहले हम द का प्रयोग करेंगे, राइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, किसी वंश साम्राज्य के नाम के आगे भी Article the का प्रयोग हम करते हैं, जैसे कि रोमन एम्पायर, रोमन साम्राज्य वंश का नाम है, द का प्रयोग उसके पहले करेंगे। The British empire यानी कि जो अंग्रेजों का साम्राज्य था, ये भी एक साम्राज्य था, द का प्रयोग करेंगे। मुगल एम्पायर यानी मुगल वंश, ये भी एक वंश का नाम है, द का प्रयोग करेंगे। तो Article the के कितने रूल हो सकते हैं, किस तरह से इनका हम यूज कर सकते हैं, वो आज की वीडियो में हमने डिस्कस किया। वीडियो हम ज़्यादा लंबा नहीं बनाना चाहते हैं क्योंकि, अ, जितना शॉर्ट वीडियो होगा, हालाँकि उतना शॉर्ट भी नहीं है, आपको समझने में आसानी होगी। तो ये आर्टिकल का हमने Part-2 discuss किया है, जिसमें हम Article the के सभी यूज हमने सीखे हैं। तो इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स के बीच शेयर करिए जो भी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। इंग्लिश ग्रामर में आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, उसमें अगर इंग्लिश ग्रामर पूछी जाती है तो आप इस वीडियो को जरूर देखिए। इस तरह की वीडियोस को देखते जाइए, आपकी पूरी इंग्लिश ग्रामर कंप्लीट हो जाएगी। तो मिलते हैं तीसरे वीडियो में, जो कि आर्टिकल के से ही रिलेटेड होगा, लेकिन उसमें हम आर्टिकल का यूज कहाँ नहीं किया जाएगा, यानी कि ओमिशन ऑफ आर्टिकल, उसके बारे में चर्चा करेंगे, जो कि लास्ट पार्ट होगा, जो कि नेक्स्ट डे, अ, मैं आपके लिए अपलोड करूंगा, उसको भी आप जरूर देखिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।